यहाँ पर आप लोग पद देख सकते हैं, उप क्षेत्रीय वन अधिकारी के पाँच सौ चौंसठ पद रखे गए हैं और वन दरोगा के दो हज़ार तीन सौ अड़तीस पद, यानी कि टोटल बात कर लें तो तीन हज़ार कुल पदों के लिए भर्ती निकलने वाली है। जय हिंद एवरीवन। कल जैसे ही चुनाव के नतीजे आए थे, आप लोग के लिए वैकेंसी वैकेंसी अब आने वाली है। इस मंथ आप लोग के लिए वैकेंसी ही बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है। उसमें से एक वैकेंसी कल जैसे चुनाव नतीजे आप लोग के लिए आ गए थे, जैसे कि आपको पता होगा गवर्नमेंट बन चुकी है और आप लोग के लिए भर्ती पदों की संख्या की बात कर लें तो ये भर्ती कहाँ पे निकली हुई है? यूपी वन दरोगा भर्ती पदों के लिए जो भर्ती बहुत पहले आने वाली थी, लेकिन चुनाव के कारण ये भर्ती रुक गई थी। लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म हुए, यूपी वन दरोगा भर्ती 2022 में आ चुकी है, जिसमें कुल पद की बात कर लें तो 3000 कुल पद रहने वाले हैं। आयु सीमा की बात कर लें तो आयु सीमा जो आपकी है 21 से 40 वर्ष के बीच में अगर आप लोग हैं तो आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। स्टूडेंट्स का डाउट ये है कि सर इसमें रनिंग कितनी कराई जाएगी, यानी दौड़ कितनी होगी और इसके आवेदन कब से स्टार्ट होने वाले हैं। सो आज की इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ए टू जेड पता चलने वाला है। साथ ही इसके सिलेबस की भी बात करूंगा, क्योंकि जब लास्ट ईयर वैकेंसी आई थी दो हज़ार तेरह चौदह में, तो इसमें तो सिर्फ 50 नंबर का फिजिकल कराया गया था और रनिंग आपको पता ही होगी, क्योंकि ये वन दरोगा भर्ती है तो नॉर्मल सी बात है। मेल कैंडिडेट्स को 25 किलोमीटर की रनिंग कराई गई थी और फीमेल्स को 14 किलोमीटर की रनिंग कराई गई थी। दोनों लोगों को 4-4 घंटे का समय दिया गया था। साथ ही इसमें बात कर लें 50 नंबर का फिजिकल रखा गया था और 50 नंबर का आप लोग का जो आप लोग का होता है इंटरव्यू, इंटरव्यू करके आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल करा करके आप लोग को ज्वाइनिंग दे दी गई थी। यानी कि जब 2013-14 में आई थी तो इसमें कोई भी एग्जाम नहीं कराया गया था। इसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगी है, क्या सभी लोग स्टेट्स, सारे स्टेट्स के लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे या फिर नहीं फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। सो आज की इस वीडियो में complete information A to Z पता चलने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो के लास्ट देखने के बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। स्टूडेंट्स का डाउट ये भी है कि सर क्या ये जो भर्ती है पीईटी यानी यूपी ट्रिपल एस सी कराएगी, क्या इसमें पीईटी पास होना जरूरी है? सो आज की इस वीडियो में complete information A to Z पता चलने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी रिक्वेस्ट होगी, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। इससे भी कोई न्यू अपडेट आए, न्यू भर्ती आए यूपीएसआई यूपी पुलिस कांस्टेबल की, तो सबसे पहले अपडेट आपके नोटिफिकेशन ग्रुप में वीडियो पहुंच जाया करेगा। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हम यूपी वन दरोगा के जो भर्ती का नोटिफिकेशन आया उस पर हम लोग आ चुके हैं। ये आपको नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा ये भी आपको पता चलेगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो बढ़िया लगे ना भाई तो लाइक और लाइक ठोक दीजिएगा और दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। बात कर लेते हैं पदनाम की, यहाँ पे कितने पदनाम रखे गए हैं। यहाँ पर आप लोग पद देख सकते हैं, उप क्षेत्रीय वन अधिकारी के पाँच सौ चौंसठ पद रखे गए हैं और वन दरोगा के दो हज़ार तीन सौ अड़तीस पद, यानी कि टोटल बात कर लें तो तीन हज़ार कुल पदों के लिए भर्ती निकलने वाली है। यहाँ पे आओ बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या, कौन लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, कौन लोग फॉर्म इसका फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले अर्हताएं, यानी कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए, आप पाकिस्तान या फिर कहीं और से ना आने चाहिए, आपके पास यानी इंडिया को डोमिसाइल बनाओ, यानी कि सभी स्टेट्स के लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, चाहे आप लोग यूपी में रहते हों या फिर यूपी में ना रहते हों। लेकिन जो अदर स्टेट्स के स्टूडेंट इसका फॉर्म फिलअप करेंगे वो जनरल कैंडिडेट्स में काउंट होंगे। चलिए अब इसमें बात कर लेते हैं एज की, और इसमें आप लोग की बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। सबसे पहले कौन लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है, तो एट नंबर को आप लोग हाईलाइट करके देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया है। यहाँ पे लिखा हुआ है वन दरोगा पदों पे सीधी भर्ती किसी भी अभ्यर्थी के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय गणित, भौतिकी विज्ञान, रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, वानिकी, भूमि यानी किसी संख्या की और पर्यावरण विज्ञान दो या दो से अधिक विषय में, यानी जो भी मैंने विषय बताए थे अगर इसमें से आप लोगों ने ग्रेजुएशन किया हुआ है, यानी कि ग्रेजुएशन आपने किसी भी बोर्ड से, चाहे यूपी से किया हो या फिर अदर स्टेट्स के बोर्ड से किया हो, तो भी आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, यानी कि ग्रेजुएशन इसका क्वालिफिकेशन रखा गया है। बात कर लेते हैं अगर आपने वो टूर ऑफ ड्यूटी किया हुआ है टीए की, तो आप लोग को लिए थोड़ी छूट मिल जाएगी। दो वर्ष की अवधि तक आप लोग किया है तो आप लोग के लिए अलग से वैकेंसीज इसमें होंगी और आपको क्वालिफिकेशन में भी छूट दी जाएगी। और एनसीसी का बी एनसीसी बी सर्टिफिकेट भी है तो भी आप लोग को इसमें नंबरों में छूट मिलेगी और आपको मेडिकल में और आपको फिजिकल में भी थोड़ी छूट मिल सकती है। बात कर लेते हैं एज की, क्योंकि स्टूडेंट्स का डाउट था सर इसमें एज कितनी मांगी गई है, तो इक्कीस से चालीस वर्ष की एज मांगी गई है, यानी इक्कीस से चालीस वर्ष इसका मांगी गई है। और मेल एंड फीमेल बोथ लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पा रहे होंगे, क्योंकि स्टूडेंट फीमेल्स का भी डाउट आ रहा होगा कि क्या सर हम लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, तो मेल एंड फीमेल बोथ लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आगे इसमें और क्या क्या रखा गया है। बात कर लेते हैं फिजिकल की। आपको पता ही होगा कि महिलाओं का चेस्ट मेजरमेंट नहीं किया जाता है, लेकिन इस भर्ती में यानी कि जो यूपी दरोगा भर्ती है, यूपी वन दरोगा भर्ती है, उसमें भी इसमें फीमेल्स का चेस्ट मेजरमेंट किया जाएगा। यहाँ पर हाईलाइट करके आप लोग को समझ में आ ही रहा होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो मेल कैंडिडेट्स की हाइट है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मांगी गई है और डेढ़ सौ सेंटीमीटर फीमेल्स की तो मांगी गई है। सीना की बात कर लें चेस्ट की, तो चौरासी सेंटीमीटर आपका होना चाहिए विथ फुलाने के साथ, यानी कि बात कर लें सेवेंटी नाइन होना चाहिए और फाइव सेंटीमीटर आपको एक्सपेंड करके दिखाना होगा। फीमेल्स की बात कर लें तो चौहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए, फाइव सेंटीमीटर एक्सपेंड करके सेवेंटी नाइन होना चाहिए। जिन भी स्टूडेंट्स के यूपीएसआई में कम नंबर बने हों या फिर उनकी एज ओवर हो गई, तो ये इससे अच्छी जॉब आप लोग के लिए नहीं होने वाली है, क्योंकि इसमें जो फिजिकल भी है आप लोग को रनिंग भी बहुत टाइम मिलता है। क्योंकि कुछ लोग होते होंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल से रनिंग आउट हो गए होंगे, जनरल कैंडिडेट्स होंगे, क्योंकि उनको जनरल कैंडिडेट्स में एज रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता है। तो आप लोग के लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, चाहे मेल हो या फिर फीमेल हो, बहुत लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। आप लोग की हाइट भी कम हो तो भी आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही आप लोग की एज भी अगर आप लोग की ज़्यादा हो गई है तो आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इक्कीस से चालीस वर्ष तक है, यानी मेल एंड फीमेल बहुत लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे।
अगर आप लोग पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, नेपाली गोरखा लोग हैं, तो आप लोग के लिए पुरुष की जो हाइट है एक सौ बावन सेंटीमीटर और महिलाओं की हाइट जो है 145 सेंटीमीटर यहाँ पर चल जाएगी। बात कर लेते हैं रनिंग की। रनिंग में भी मैं हाईलाइट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं 25 किलोमीटर की रनिंग कराई जाएगी विद इन चार घंटे में मेल कैंडिडेट्स की, और महिला अभ्यर्थियों की जो चार घंटे रनिंग कराई जाएगी चौदह किलोमीटर। यानी कहने की बात कर जाएं मेल कैंडिडेट्स में आप लोग की 25 किलोमीटर की रनिंग होने वाली है और फीमेल्स में आप लोग की जो रनिंग होने वाली है चौदह किलोमीटर। और दोनों को समय की बात कर लें तो दोनों को समय चार चार घंटे ही दिया जाएगा। चार घंटे में दोनों लोग को क्लियर करना होगा, चाहे आप पैदल चलें या फिर रो के चलें, चाहे आप जैसे चलें, चाहे दौड़ के जाएं, चाहे मैराथन दौड़ें, लेकिन आपको चार घंटे में चौदह किलोमीटर फीमेल को और पच्चीस किलोमीटर मेल कैंडिडेट्स को है, या फिर आप दोस्त बना के पैदल बातें करते हुए चलें, लेकिन आपको पच्चीस किलोमीटर की रनिंग करके दिखाना है। बात कर लेते हैं इसमें और अपडेट्स की। बात कर लेते हैं इसकी सैलरी की कि इसमें सैलरी कितनी मांगी गई है। सॉरी, सैलरी आपको लोग कितनी मिलेगी, तो वन दरोगा की बात कर लें उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ के बीच में आप लोग को सैलरी मिलने वाली है। उप क्षेत्रीय वन अधिकारी की बात कर लें तो लेवल छः की आप लोग को पेमेंट मिलेगी, यानी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच में आप लोग को ये सैलरी मिलने वाली है, जो आप लोग अगर आप लोग सिलेक्ट होते हैं वन दरोगा तथा उप क्षेत्रीय वन अधिकारी में, तो ये आप लोग को सैलरी मिलने वाली है। बात कर लेते हैं इसमें और आप लोग के लिए क्या हुआ है। ये देख सकते हैं जो भी आपका नोटिफिकेशन हिंदी में था वही सेम नोटिफिकेशन आप लोग को इंग्लिश में भी दिया है, यानी कि अगर आपको हिंदी में ना समझ में आया तो इंग्लिश में भी नोटिफिकेशन आप लोग को यहाँ पे मिल सकते हैं। वो देख सकते हैं आपके डिप्टी रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर की पाँच सौ चौंसठ पद और फॉरेस्टर की दो हज़ार तीन सौ अड़तीस पद, यानी तीन हज़ार कुल तीन हज़ार से ज़्यादा पद यहाँ पे आप लोग के लिए निकलने वाले हैं। अब स्टूडेंट्स का डाउट था, आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब बात कर लेते हैं क्या इसमें एग्ज़ाम होगा या फिर नहीं होगा। एग्ज़ाम आपका होने के इस बार पूरे चांसेस हैं, क्योंकि 2013-14 में तो एग्ज़ाम नहीं हुआ था जब इसकी भर्ती आई थी। इसमें से 50 नंबर आप लोग को फिजिकल के दिए गए थे और 50 नंबर आप लोग को इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल करा करके आप लोग को ज्वाइनिंग दे दी गई थी। लेकिन आपको जैसा पता हो कॉम्पिटिशन काफ़ी बढ़ गया है तो इसका एग्ज़ाम कराया जाएगा। अब स्टूडेंट्स का डाउट आता है कि क्या सर जो इसकी जो वैकेंसी है यूपी ट्रिपल एस सी कराएगी या फिर कोई और अदर इसको हायर करेगी। तो मैं आपको बता दूं जो यूपी ट्रिपल एस सी है वो फॉरेस्ट गार्ड की ऑलरेडी वैकेंसी कराती है, तो हो सकता है सेवेंटी परसेंट से eighty percent, seventy percent chances है यूपी ट्रिपल एस सी ही इसका एग्ज़ाम कराए या फिर इसकी भर्ती प्रक्रिया कराए, क्योंकि तीस परसेंट चांसेस ना भी हैं, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी का एग्ज़ाम कैलेंडर तथा भर्ती पहले से ही जारी कर चुका है, क्योंकि उन्होंने कौन सी भर्ती करानी, क्योंकि आपको पता है ये लेखपाल की अभी नहीं हुई है। आपको पता होगा यूपी ट्रिपल एस सी ने 2019 में फॉरेस्ट गार्ड का कांस्टेबल का जो फॉर्म भराए थे, लेकिन अभी तक उसका कुछ भी एग्ज़ाम का अता और पता भी नहीं है। तो हो सकता है यूपी ट्रिपल एस सी से ना लेकर के इसको कोई और हायर करे, अलग से वैकेंसी निकाली जाए यूपी ट्रिपल एस सी को हटा करके। तो ये इसके तीस परसेंट चांसेस हैं यूपी ट्रिपल एस सी को हटा करके निकालने की, और सेवेंटी परसेंट चांसेस है यूपी ट्रिपल एस सी निकालेगी। अगर यूपी ट्रिपल एस सी ने इसकी वैकेंसी निकाली तो आप लोग के लिए पीटी अनिवार्य हो जाएगा, यानी पीटी में जो आप लोग के मार्क्स होंगे उसी हिसाब से आप लोग को यूपी ट्रिपल एस सी में शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग की यूपी ट्रिपल एस सी इसकी भर्ती नहीं कराती है तो आप लोग की पीटी की कोई ज़रूरत नहीं है, और आप अदर ऐसे ही आप लोग फॉर्म नॉर्मल जैसे फॉर्म फिलअप करते हैं कांस्टेबल का, वैसे आप लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। चाहे आप बिहार से हो, चाहे आप यूपी से हो, चाहे राजस्थान से हो, सभी स्टेट्स के लोग इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और आपको रिटन एग्जाम है, जो रिटन एग्जाम होगा वो आपको फुल नोटिफिकेशन आएगा। ये शॉर्ट नोटिस मुख्यालय के द्वारा, द्वारा जारी किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक सात मार्च की नोटिस है, लखनऊ के ये हेडक्वार्टर से ये जारी किया गया है। बात कर लेते हैं ये आपको पीडीएफ कहाँ से मिलेगी फुल नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फुल नोटिफिकेशन मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दी है। टेलीग्राम चैनल का नाम है गवर्नमेंट जॉब अलर्ट, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, या फिर आप लोग टेलीग्राम में डायरेक्ट आकर के गवर्नमेंट जॉब अलर्ट सर्च करिएगा, आपको यहाँ से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाएगा। और इस पीडीएफ को मैं पिन भी कर देता हूँ जिससे कि आपको कोई परेशानी ना हो। जैसे मैं यहाँ पे पिन कर दे रहा हूँ, जैसे आप लोग ज्वाइन होंगे तो यहाँ पर आप लोग टच करिएगा, जैसे टच करेंगे तो ये आप लोग के पास पीडीएफ आ जाएगी और आप लोग इस पीडीएफ को देख लीजिएगा। और आप कोई भी डाउट्स रह जाते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। और भाई वीडियो बढ़िया लगे हो ना तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नया हो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे भी कोई न्यू अपडेट आए, UPSI, UP constable, UP head constable, UP head operator जैसे कोई अपडेट आया करेगी आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन के रूप में वीडियो पहुंच जाया करेगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं न्यू वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।